हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स चलिए तो Brightcom Group की बात करते हैं कि आज क्या हुआ है Brightcom Group में। आज भी एक लोअर साइड का ट्रेंड बना रहा और जो स्टॉक प्राइस है थोड़ा और नीचे है। जैसे मैंने आप लोगों को कुछ समय से मैं आपको लगातार बताता आ रहा हूँ कि 30 के लेवल को अब टेस्ट करेगा और ये मैं आप लोगों को 38 के लेवल से बोल रहा हूँ, ठीक है, कि 30 के लेवल को टेस्ट करेगा। तो फ्रेंड्स देखिए बिल्कुल वही हो रहा है, अब 30 के लेवल को टेस्ट करेगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अपर सर्किट कब लगेगा और मुझे ऐसा क्यों लगता है। ये ज़रूरी नहीं कि उस दिन लगे, बट मेरा क्या ओपिनियन है, नॉर्मली मेरे प्रिडिक्शन Brightcom Group के बारे में अब तक लगभग 95% सही रहा है। तो चलिए देखते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले एक disclaimer, this video is only for knowledge and education purpose. Stock market investment knowledge, तो कोई भी इन्वेस्ट करने से पहले अपनी फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए, अपनी खुद की रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही करना चाहिए। फ्रेंड्स तो चलिए देखते हैं क्या हुआ Brightcom Group में। देखिए फ्रेंड्स, तो आज भी Brightcom Group में नीचे की तरफ जो है एक डाउनवर्ड ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू है और आज भी स्टॉक प्राइस जो है वो लगभग लगभग काफ़ी नीचे गया और जो लो बनाया था Brightcom Group ने, अगर आप लोग देखें तो ये देखिए 31.65 का लो बनाया, मतलब इकतीस रुपये के लेवल को लगभग लगभग इसने टच कर लिया। अब देखिए फ्रेंड्स, आज तो पूरा मार्केट ही अगर आप लोग देखें तो अच्छा खासा यहाँ पे गिरावट रही है और सारे स्टॉक्स ही लगभग यहाँ पे नीचे गिरे हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए कल क्या हो सकता है, कल फिर से यही वाली चीज़ होगी और स्टॉक प्राइस है वो 30 के लेवल को टेस्ट करेगा। पर 30 के लेवल को टेस्ट करता है फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है उसके आसपास से वहाँ पे एक बाउंस बैक बिल्कुल मिलेगा। जैसा मैं आप लोगों को हमेशा ही कहता रहा हूँ। आज देखिए अगर हम लोग बीएसई में देखें तो बीएसई में क्या हुआ, देखिए बीएसई में यहाँ पे 22 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुई और 14 लाख क्वांटिटी उठाई गई, करीब 63%। देखिए 63% की डिलीवरी उठाई गई, 14 लाख, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं हम लोग एनएसई में क्या हुआ है, तो एनएसई में देखिए फ्रेंड्स क्या हुआ है। एनएसई में अगर हम लोग देखें तो ये देखिए एनएसई में कितनी क्वांटिटी उठाई गई है, तो एनएसई में देखिए 1 करोड़ क्वांटिटी ट्रेड हुई और इकहत्तर लाख, करीब 72 लाख, 72 लाख बीएसई में, एनएसई में और बीएसई में 14 लाख, ठीक है। तो यहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से करीब 86 लाख की क्वांटिटी एक दिन में आज भी उठाई गई है। स्टॉक प्राइस बिल्कुल नीचे की तरफ जा रहा है, लेकिन क्वांटिटी लगातार बड़ी क्वांटिटी उठाई जा रही है। अब देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो मानना है इस स्टॉक को लेके, अब मुझे जो लगता है, मुझे लगता है ये जो 31 का जो लेवल होगा वो बहुत क्रूशियल होगा, क्योंकि पिछले बार से यहाँ बहुत बाउंस बैक आया था। तो यहाँ पे जिन लोगों ने उस समय से जो बाउंस बैक लेके आए थे वो लोग बहुत बल्क में बाय करेंगे और यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करेंगे बाइंग साइड के लिए। तो मुझे लगता है अगर ये जो स्टॉक है ये आपको फ्राइडे से या मंडे, आप देख लीजिए फ्राइडे या मंडे को यहाँ अपर सर्किट लग जाना चाहिए, ठीक है। फ्राइडे या मंडे को अपर सर्किट लग जाना चाहिए। अगर ये भी नहीं होता है तो इस रेट पे ज़्यादा सस्टेन नहीं करेगा फ्रेंड्स स्टॉक प्राइस, फिर वहाँ से वो लोग शायद और नीचे ले जा सकते हैं, बट ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। मुझे लगता है फ्राइडे या मंडे से यहाँ पे अपर सर्किट आप लोग को देखने को मिलेगा।
और ये अच्छा अभी जो पहले जो बाउंस बैक आया था आप लोग तैंतीस के लेवल से मैंने कहा था कि अच्छा वहाँ पे बाउंस बैक नहीं लग रहा था कि मतलब वहाँ पे मुझे वीक लग रहा था कि जल्दी यहाँ पे फिर से स्टॉक प्राइस नीचे आएगा। लेकिन अब जो बाउंस बैक आएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे अच्छा बाउंस बैक आना चाहिए मुझे लगता है कि जिसमें आ, कम लोगों को एंट्री करने का मौका मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है कि अब जो मंडे या फ्राइडे, ये कमिंग फ्राइडे या फिर उसके बाद मंडे, इन ट्रेडिंग सेशन में जो बाउंस बैक आएगा यहाँ पे स्टॉक प्राइस में अपर सर्किट दिख दिखना चाहिए, मेरा ऐसा विचार है। तो मैं अगर मैं अपनी बात करूँ तो 30 के लेवल पे अगर ये टच करता है तो शायद मैं भी यहाँ पे फिर से, हालांकि मेरे पास है ठीक ठाक पोजीशन है इसमें, पर तीस रुपये के लेवल पे मैं फिर से यहाँ पे एंट्री लेना चाहूँगा। अभी तक मैंने इसमें कोई एंट्री नहीं ली जब से स्टॉक प्राइस ऊपर भागा था, जो मेरे रेट पे था उसी रेट पे था, आ, मेरे पास दो रुपये के आसपास के रेट में है। तो मैं तीस रुपये के लेवल पे अगर ये आता है, उससे नीचे दिखता है तो बिल्कुल मैं वहाँ पे बिल्कुल इंटरेस्टेड हूँ स्टॉक को बाय करने के लिए, तो शायद मैं भी वहाँ पे एंट्री लेना चाहूँगा। मैं अपना पर्सनल बता रहा हूँ, मैं आप लोगों को कोई ऐसा एडवाइस नहीं दे रहा हूँ कि आप लोग को एंट्री लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत लोगों को स्टॉक को लेके बहुत लोगों को नेगेटिविटी है। पर मेरे को जिस तरीके के ट्रेंड लगातार दिख रहे हैं कि जो इस तरह के मतलब जो डिलीवरी क्वांटिटी जो हो रही है वो मुझे बहुत ज़बरदस्त दिख रहा है, तो ये जो लेवल होगा मुझे अच्छा लग रहा है कि यहाँ से शायद मैं भी यहाँ पर एंट्री लेना चाहूँगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था Brightcom Group. क्योंकि लिए अब देखिए फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बार बार ही बताता रहा हूँ, फिर से एक बार बता देता हूँ, फिर से दिखा देता हूँ कि किस तरह की डिलीवरी यहाँ पे उठाई जा रही है। देखिए आज ही मैंने आपको दिखाया कि अभी 86 लाख, कल भी देखिए 86 लाख थी, परसों 93 लाख थी, उसके पहले देखिए 62 लाख, 60 लाख, 60 लाख, 60 लाख, 1 करोड़ 22 लाख, 1 करोड़ 25 लाख, 1 करोड़ फिफ्टीन थाउजेंड। तो इस तरह की जो डिलीवरी ये उठाई जा रही है फ्रेंड्स, तो ये जो है ये वन करोड़ वन लाख, तो इस तरह की जो डिलीवरी उठाई जा रही है फ्रेंड्स ये बहुत बड़ी डिलीवरी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक तो ऑपरेटर ही एक्टिव है तो वही कर रहा है, छोटे लोगों को एग्जिट कराया जा रहा है, लेकिन ये जो रेट है ये रेट बहुत अट्रैक्टिव है। तीस रुपए के लेवल से बहुत ज़बरदस्त बाउंस बैक आया था पिछले बार। यहाँ से जब बाउंस बैक किया था तो स्टॉक सीधा डबल हुआ था, fifty four fifty five rupees को टच किया था, ठीक है, फिफ्टी सिक्स रुपीज़ को टच किया था। तो मुझे लगता है फिर से ये चीज़ होनी चाहिए और ज़्यादा नीचे नहीं ले जाने की गलती करेंगे, क्योंकि वहाँ पे फिर स्मॉल इन्वेस्टर्स भी इंटरेस्टेड होंगे। तो ठीक है, तो मैं वही कहूँगा आप लोगों से कि तीस रुपये का लेवल अब मुझे लगता है अब टाइम आ गया है कि जब इसको दोबारा एक अपर सर्किट लगने के चांसेस हैं फ्राइडे से या मंडे से। कल मुझे लगता है कल तीस के लेवल को टेस्ट करना चाहिए। अगर उसके बाद फिर फर्दर टेस्ट किया तो फ्राइडे मॉर्निंग में फर्स्ट हाफ के बाद यहाँ पे फिर सेकेंड हाफ तक में अपर सर्किट लग जाना चाहिए, ठीक है। बाकी ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप लोग बिल्कुल अपना बिल्कुल अपना पूरा एनालिसिस करके और अपने जो भी आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र उनसे सलाह लेके कोई भी पोजीशन बनाइएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह से इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को रेगुलरली प्रोवाइड करता रहूँ। जैसा मैंने कहा अपर सर्किट के लिए फ्राइडे फ्राइडे इधर फ्राइडे फ्राइडे का सेकेंड हाफ या फिर मंडे मॉर्निंग अपर सर्किट लगना चाहिए, ठीक है। तो friends thank you so much for watching this video. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.